किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट में बैटरी का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होता है। तो बैटरी क्या होता है, कैसे वर्क करता है, ये हम लोग जानते हैं, है ना। यहाँ पर देखेंगे कि हमने एक डायग्राम बनाया है जिसमें रेड कलर से दो इलेक्ट्रोड दिखाए गए हैं, ठीक। और ये जो इलेक्ट्रोड हैं उनके बीच में आयंस होते हैं जो कि इस सेल के अंदर, बैटरी के अंदर ये मूव करते रहते हैं, है ना। यहाँ पर कोई सॉल्यूशन होता है, इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन, तो इसमें से एक जो इलेक्ट्रोड है इसको कहा जाता है एनोड और दूसरे को कहा जाता है कैथोड। एनोड जो होता है वो हायर पोटेंशियल पर होता है या इसको पॉजिटिव प्लेट माना जाता है। कैथोड जो होता है वो लोअर पोटेंशियल पर होता है, इसको निगेटिव प्लेट माना जाता है, ठीक। और बैटरी को जब एक्सटर्नल सर्किट से जोड़ा जाता है, एक्सटर्नल सर्किट का मतलब हुआ जैसे हमने यहाँ एक रेजिस्टेंस जोड़ दिया, ठीक, तो इस तरह से जोड़ा जाता है। ये अपना हो गया एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर, ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है, ठीक। तो एनोड जो होता है इसको पॉजिटिव प्लेट कहा जाता है। एनोड जो होता है ये होता है पॉजिटिव प्लेट और ये हाई पोटेंशियल पर होता है, हायर पोटेंशियल। और जो कैथोड होता है, कैथोड होता है नेगेटिव प्लेट और ये होता है लोअर पोटेंशियल पर, एट लोअर पोटेंशियल, ठीक। तो अगर इस जो डायग्राम में हमें एक सर्किट दिखाया गया है उस सर्किट को हम लोग ऐसे नॉर्मल तरीके से कैसे दिखाते हैं, उसको ऐसे दिखाया जाता है कि अपने पास एक रेजिस्टेंस है और एक बैटरी है, है ना।
कुछ इस तरह से, ठीक। तो जिसमें एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है वो है आर, और बैटरी का पॉजिटिव प्लेट जो है थोड़ा सा बड़ा करके दिखाया गया है और निगेटिव प्लेट छोट, थोड़ा सा छोटा करके दिखाया गया है ना, ये ऐसे दिखाया गया है। साथ में क्या होता है कि जो बैटरी है इसका अपना इंटरनल रेजिस्टेंस भी होता है। इसमें आयंस निगेटिव से निकल करके पॉजिटिव प्लेट की तरफ मूव करते हैं, ठीक, और इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो उल्टे मूव करते हैं, ठीक है। सर्किट में आप देखेंगे कि करंट पॉजिटिव प्लेट से निकल करके निगेटिव प्लेट की तरफ जाता है, जबकि इलेक्ट्रॉन्स उल्टा डायरेक्शन में, इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे वो उल्टा डायरेक्शन में मूव करेंगे, ठीक। तो आयंस के मूवमेंट में कुछ रेजिस्टेंस होता है जिसको इंटरनल रेजिस्टेंस कहा जाता है। Resistance in the movement of in the movement of ions is called internal resistance of the battery. Internal resistance of battery, ठीक। तो जैसा कि आप देखेंगे कि ये जो सर्किट हमने बनाया है, इस सर्किट में जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो बैटरी के अंदर होता है, फिर भी हम दिखाते हैं इसको ऐसे अलग से। ये इंटरनल रेजिस्टेंस हो गया आर, और बैटरी का अपना एक ईएमएफ होता है, ठीक। तो अगर यहाँ पर पूछा जाए कि बैटरी क्या है अपना, तो बैटरी अगर मैं एक यहाँ पर एक बाउंड्री बनाऊं तो इस बाउंड्री के अंदर जो भी है ये सारा बैटरी के अंदर है, क्योंकि इंटरनल रेजिस्टेंस भी बैटरी के अंदर ही होता है और जो पोटेंशियल ईएमएफ है ई, वो भी बैटरी के अंदर ही होता है, ठीक है। तो अगर हम यूँ कहें कि जो बैटरी है वो इस रेड कलर से जो बाउंड्री बनाया है उसके अंदर अपनी बाउंड्री है, ये कहते हैं पॉइंट ए और ये है पॉइंट बी, ठीक। तो कह सकते हैं battery is between points A and B. ठीक, तो जैसा कि हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है सर्किट में, है ना, एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है, एक ईएमएफ है और ये इंटरनल रेजिस्टेंस है। तो पहले हम जानेंगे कि ईएमएफ का डेफिनेशन क्या होता है, है ना। इसको कहा जाता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। हालांकि इसके नाम में फोर्स है लेकिन ये फोर्स है नहीं, है ना। इसको शॉर्ट में ईएमएफ कहा जाता है और इसको रिप्रेजेंट किया जाता है इस तरह से ई से। ठीक, तो इसका जो डेफिनेशन होता है ये होता है it is work done by battery in moving one coulomb charge from negative plate to the positive plate of the battery inside the battery, है ना। तो बैटरी के इन अंदर आप देखेंगे फिगर में कि एक वन कूलम चार्ज है। इस चार्ज को यहाँ से यहाँ तक लाने में जो वर्क करेगा बैटरी उसको उसका ईएमएफ कहता है, कहा जाता है। हर बैटरी का ईएमएफ फिक्स्ड रहता है लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो चेंज हो सकता है। ठीक है, EMF of a battery always remains fixed but the potential difference across battery, battery may change, है ना। तो ऐसा कहा जा सकता है कि बैटरी का जो ईएमएफ है वो हमेशा फिक्स्ड रहता है, ईएमएफ फिक्स्ड रहता है, जबकि पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो चेंज होता है, ये ध्यान रखना हमें, है ना। तो यहाँ पर हमने सीखा कि बैटरी जो है उसका ईएमएफ क्या होता है, उसका इंटरनल रेजिस्टेंस क्या होता है, ठीक है। तो इस सर्किट को एक बार फिर से हम लोग क्लियर बनाकर देखते हैं कि ये अपना सर्किट है और इस सर्किट में ये जो है ये हो गया बैटरी, है ना, और बैटरी का अपना एक इंटरनल रेजिस्टेंस भी होता है, ठीक है। तो बैटरी का ये पॉजिटिव प्लेट, ये निगेटिव प्लेट और ये इंटरनल रेजिस्टेंस, इनको हमने जोड़ दिया इस तरह से। तो इसमें ये हो गया इंटरनल रेजिस्टेंस, ये हो गया ईएमएफ और ये है एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। जैसा कि हमने बताया कि पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच में अपना बैटरी है, ये पूरा का पूरा जो है ये बैटरी है। अगर हमें कहा जाए कि बैटरी के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस बताओ तो हम बताएँगे ए और बी के बीच में potential difference. Potential difference across battery is equal to V A minus V B, है ना। ऐसे बताएँगे हम, ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस बताएँगे, ठीक। तो अब हम लोग कैलकुलेट करते हैं कि किसी बैटरी के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, लेकिन उसको जानने से पहले हमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है उनको ध्यान में रखना होगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिन्हें हमें जानना बहुत ही ज़रूरी है। जब भी हम लोग कोई सर्किट वाला प्रॉब्लम सोल्व करेंगे तो इनकी ज़रूरत पड़ेगी, है ना। तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो हैं उनमें से पहला पॉइंट जो है उसका हम लोग ये ध्यान रखेंगे। इसमें बताया जाता है कि current, current across any current element, current element का मतलब हुआ रेजिस्टर, कैपेसिटर and inductor, ठीक है, इन तीनों के अक्रॉस जो है जो करंट फ्लो करता है, current flows from higher potential, higher potential to lower potential, है ना। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर ऐसा कोई करंट एलिमेंट है जैसे कि रेजिस्टर हो, है ना, ये हमने एक रेजिस्टेंस लगाया, तो इस रेजिस्टेंस में अगर करंट फ्लो करेगा लेफ्ट से राइट ऐसे, तो इसका रेजिस्टर का ये वाला पॉइंट हायर पोटेंशियल पर होगा और ये वाला पॉइंट लोअर पोटेंशियल पर होगा, ठीक। अगर करंट राइट से लेफ्ट डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है तो ये वाला पॉइंट हायर पोटेंशियल होगा और ये वाला पॉइंट लोअर पोटेंशियल होगा। यानी हाई पोटेंशियल और लो पोटेंशियल जो है रेजिस्टेंस के अक्रॉस डिपेंड करता है करंट के डायरेक्शन पर, ठीक है। तो ये करंट का अगर डायरेक्शन होगा तो उसके हिसाब से इनकी पोलरिटी डिसाइड की जाती है। जबकि अगर कोई बैटरी हो तो उसकी पोलरिटी करंट के हिसाब से चेंज नहीं होती, ठीक। तो दूसरा पॉइंट ये है कि polarity of, polarity of a battery do not depend on, depend on direction of current flow, है ना। जैसा कि बाकी करंट एलिमेंट रेजिस्टर, कैपेसिटर और इंडक्टर में होता है वैसा बैटरी में नहीं होता। यानी यूँ कहा जा सकता है कि positive plate, positive plate of a battery is always at, always at higher potential, potential relative to negative plate of the battery. ठीक है, तो ये पॉइंट्स हमें ध्यान रखना है। अगर इसको अगर हम एक फिगर से समझें तो एक बैटरी बनाते हैं, है ना, ये बैटरी हो गया, ठीक, और यहाँ भी एक बैटरी बनाया हमने, ठीक। तो इसमें करंट हो सकता है कि ऐसे फ्लो कर रहा हो और हो सकता है कि ऐसे फ्लो कर रहा हो, फिर भी दोनों ही केस में जो पॉजिटिव प्लेट है ये हायर पोटेंशियल पर होगा, ये लोअर पोटेंशियल पर होगा, इसमें भी ये हायर और ये लोअर, ठीक है। तो ये करंट के डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं है। जो बड़ा वाला जो लाइन दिख रहा है यानी जो पॉजिटिव प्लेट है वो हमेशा हायर पोटेंशियल पर होगा और जो निगेटिव प्लेट है वो हमेशा लोअर पोटेंशियल पर होगा with respect to positive plate, चाहे करंट का डायरेक्शन कुछ भी हो, है ना। जैसे दोनों में आप देखेंगे कि हमने करंट का डायरेक्शन चेंज कर दिया है लेकिन बैटरी की पोलरिटी अभी भी वही है, ठीक। तो ये दो पॉइंट्स हो गए। अब आते हैं तीसरे पॉइंट पर। जो थर्ड पॉइंट है वो ये है, when a battery is battery is being discharged then current in external circuit external circuit flows from positive plate of the battery to battery to negative plate of the battery. तो इसका मतलब हम लोग ऐसे समझते हैं एक सर्किट बना करके, है ना। तो सर्किट बनाएंगे, सपोज यहाँ पर एक रजिस्टर है, एक कैपेसिटर है, एक इंडक्टर है, है ना, और हमने एक बैटरी लगाया, तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि बैटरी का जो हायर पॉजिटिव प्लेट है वो हायर पोटेंशियल पर होता है, है ना। तो ये पॉजिटिव प्लेट हायर पोटेंशियल पर होगा, ये लोअर पोटेंशियल पर होगा। ये रेजिस्टेंस है, ये कैपेसिटर है और ये इंडक्टर है। तो एक्सटर्नल सर्किट का मतलब हो गया कि बैटरी के बाहर जो सर्किट है उसमें पॉजिटिव प्लेट से करंट निकलेगा, है ना, और निगेटिव प्लेट में जो करंट है वो इंटर करता है। ये ध्यान रखना है। तो ये बैटरी जो है वो बैटरी डिस्चार्ज हो रहा है, और जब डिस्चार्ज होगा तो पॉजिटिव प्लेट से करंट निकलेगा और निगेटिव प्लेट में करंट इंटर करेगा, है ना। इस बात का हमें ध्यान रखना है जब बैटरी डिस्चार्ज हो रहा हो, ठीक। अच्छा, इसके बाद फोर्थ पॉइंट, फोर्थ पॉइंट जो है इसका जस्ट उल्टा है। When battery is being charged then current in external circuit circuit flows from negative plate of the battery battery to positive plate of the battery. ठीक, तो इसको भी एक सर्किट से समझते हैं। हम लोग एक सर्किट बनाते हैं, इसमें एक रजिस्टर लगाया, एक बैटरी लगाया, ठीक, फिर एक इंडक्टर अप्लाई कर देते हैं, और जो अपना बैटरी चार्ज हो रहा है उसको भी हम लोग यहाँ पर इस तरह से दिखा देते हैं, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे कि ये जो बैटरी है, ये बैटरी का पॉजिटिव प्लेट और ये बैटरी का निगेटिव प्लेट, ठीक है। तो ये जो बैटरी है, मान लेते हैं कि ये लो कम वोल्टेज की बैटरी ये है 10 वोल्ट की, और ये जो बैटरी है यह है 50 वोल्ट की, ठीक है, तो चूँकि एक बैटरी चार्ज करने के लिए एक दूसरी बैटरी भी होनी चाहिए हायर वोल्टेज की, जो कि उसको एनर्जी देगी, है ना। इसमें आप देखेंगे कि जो 10 वोल्ट वाली बैटरी है एक तरह से लोड का काम कर रहा है, ये एनर्जी ले रहा है, है ना। तो जब ये जो बैटरी है 10 वोल्ट की बैटरी, ये यहाँ पर चार्ज हो रही है और दूसरी वाली जो बैटरी है वो डिस्चार्ज हो रही है, ये यहाँ पर चार्ज हो रहा है, तो इसको लिख सकते हैं चार्जिंग। ठीक, तो जब चार्ज हो रहा हो तो हमने यहाँ क्या बताया कि current in external circuit flows from negative plate to positive plate. External circuit कौन सा है, तो इस बैटरी के, इस बैटरी के बाहर जो है वो एक्सटर्नल सर्किट है, तो इसमें करंट निगेटिव प्लेट से निकलेगा और पॉजिटिव प्लेट में इंटर करेगा, है ना। ऊपर वाला बैटरी जो है वो चार्ज हो रहा है, तो उसमें देखेंगे पॉजिटिव से निकल रहा है, निगेटिव में इंटर कर रहा है, जैसा कि ऊपर वाले केस में दिखाया था। ये वाली बैटरी ये चार्ज हो रही थी, ये डिस्चार्ज हो रही थी, है ना। तो जिस तरह से ये डिस्चार्ज हो रही थी तो इसमें करंट पॉजिटिव से निकलता हुआ ऐसे निगेटिव में इंटर कर रहा था, नहीं तो वैसे ही यहाँ पर 50 वोल्ट वाली बैटरी है, 50 वोल्ट वाली बैटरी है, ये डिस्चार्ज हो रही है, तो ये बैटरी हो रही है डिस्चार्ज, इसलिए इसके पॉजिटिव प्लेट से करंट निकल रहा है और इसके निगेटिव में एंटर कर रहा है। जबकि जो लो वोल्टेज वाली बैटरी है, 10 वोल्ट वाली बैटरी है, ये चार्ज हो रही है, लोड जैसा काम कर रही है, तो इसमें करंट निगेटिव से निकल करके पॉजिटिव में इंटर कर रहा है। ठीक है, तो ये जो चार्ज हो रहा है इसको हम लोग लोड भी कहते हैं, क्योंकि ये एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, और जो डिस्चार्ज हो रहा है इसको हम लोग कहेंगे यहाँ पर सोर्स, ये एनर्जी सप्लाई कर रहा है, है ना। चूँकि हमने चारों इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लिए, तो अब हम लोग किसी बैटरी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट कर सकते हैं। तो पहले हम लोग क्या करेंगे कि जब बैटरी डिस्चार्ज हो रहा होगा तो उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करेंगे। When battery is being discharged, तो बैटरी जब डिस्चार्ज हो रहा होगा तब उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, इसको जानने के लिए हम लोग पहले एक बैटरी बनाते हैं, है ना। ये एक बैटरी हो गया और ये हो गया बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस, ठीक। तो इसमें जो बैटरी है, हम कहेंगे कि बैटरी इस बॉक्स के अंदर वाला है। जैसा कि पहले भी हमने बताया कि ये बैटरी जो है इस बॉक्स के अंदर पूरा है, ठीक। अब इस बॉक्स के बाहर दो पॉइंट है, ये है पॉइंट ए और इधर जो है ये है पॉइंट बी, ठीक। चूँकि ये बैटरी डिस्चार्ज हो रहा है तो जैसा कि हम जानते हैं एक्सटर्नल सर्किट में करंट बैटरी के पॉजिटिव प्लेट से पॉजिटिव प्लेट से करंट निकलता है, यानी इधर जाएगा और निगेटिव प्लेट में करंट इंटर करेगा ऐसे, ठीक। अब इस बैटरी का जो ईएमएफ है, मान लेते हैं ईएमएफ ई है और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस है आर, ठीक। तो हमें पता करना है V A minus V B, ठीक। तो शुरू करते हैं इस पॉइंट ए से। मान लेते हैं कि पॉइंट ए का पोटेंशियल है वी ए, ठीक। तो ए से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक जो है, यहाँ से यहाँ तक वी ए के बराबर ही पोटेंशियल रहेगा, क्योंकि वहाँ तक तो कंडक्टिंग वायर है, वहाँ तक कोई पोटेंशियल चेंज नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही हम लोग इस पॉजिटिव प्लेट को क्रॉस करेंगे, जैसे ही निगेटिव प्लेट पर आएंगे, यहाँ से पॉजिटिव प्लेट से निगेटिव प्लेट की तरफ जाएंगे तो पोटेंशियल कम हो जाएगा। जैसा कि हम जानते हैं कि निगेटिव प्लेट लोअर पोटेंशियल पर होता है, पॉजिटिव प्लेट हायर पोटेंशियल पर होता है। तो इधर जाने पर कम होगा, इसलिए माइनस करेंगे वी एम से। कितना कम होगा? तो जितना ई एम एफ दिया हुआ है बैटरी का, उतना कम हो जाएगा इधर जाने से। तो हम लोग ई एम एफ के बराबर जो पोटेंशियल डिफरेंस घटा देंगे, ठीक। अब हम लोगों ने पोटेंशियल कैलकुलेट कर लिया यहाँ का, निगेटिव प्लेट का। अब निगेटिव प्लेट से अगर हम लोग बढ़ते जाएं इधर, तो रेजिस्टर का, रेजिस्टर के केस में हम देखेंगे कि रेजिस्टर की जो पोलरिटी है वो डिपेंड करता है करंट के डायरेक्शन पर। तो करंट हमेशा रेजिस्टर के क्रॉस हायर से लोअर फ्लो करता है, तो रेजिस्टर के लिए ये हायर होगा इधर वाला, क्योंकि करंट राइट से लेफ्ट में जा रहा है, तो इधर हायर होगा, इधर लोअर होगा, ठीक है। यानी यहाँ का जो भी पोटेंशियल है यहाँ का जो भी पोटेंशियल है उससे यहाँ का पोटेंशियल ज़्यादा होगा, यहाँ से यहाँ ज़्यादा होगा यानी बढ़ेगा। तो यहाँ का पोटेंशियल हमने कैलकुलेट किया हुआ है अभी, इसमें कुछ ऐड करेंगे क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा है। कितना ज़्यादा होगा? तो ओम्स लॉ से हम जानते हैं कि रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस होता है I into R, V is equal to I R. तो इतना पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पर होगा, इसको हम लोग लिख सकते हैं I इंटू आर। अब आ गए हम लोग इस एंड पर, ठीक। तो रेजिस्टेंस का राइट एंड पर आ गए और वहाँ से पॉइंट बी का पोटेंशियल जो है वहाँ तक सेम रहेगा। तो ये जो भी पोटेंशियल आया इसको हम कह सकते हैं कि पॉइंट बी का पोटेंशियल है, ठीक। तो V A minus V B यह आएगा E माइनस I R, ठीक, जहाँ पर आई जो है वो इस बैटरी से होकर फ्लो होने वाला करंट है, where I is current through the battery, through the battery. तो एक चीज हम लोग यहाँ पर ध्यान से देख सकते हैं कि जब बैटरी डिस्चार्ज हो रहा है, है ना, यहाँ पर बैटरी डिस्चार्ज हो रहा था, तो जब बैटरी डिस्चार्ज हो रहा हो तो पोटेंशियल डिफरेंस ईएमएफ यानी ई से कम हो जाता है। ये वाली वैल्यू ई से कम आएगी, तो कहा जा सकता है potential difference is smaller than, smaller than EMF E when battery is discharging. जब बैटरी डिस्चार्ज हो रहा होगा तो पोटेंशियल डिफरेंस ईएमएफ से कम आएगा। अब दूसरा केस देखते हैं जब बैटरी चार्ज हो रहा होगा, है ना। दूसरा केस देखेंगे when battery is being charged. तो जब चार्ज हो रहा होगा तो हम लोग फिर से एक बैटरी बनाते हैं। ये बैटरी हो गया और ये हो गया इंटरनल रेजिस्टेंस, ठीक। तो इसमें एक बॉक्स बनाएँगे जो कि रिप्रेजेंट करेगा बैटरी को, है ना। ये हमने बॉक्स बनाया, इस बॉक्स के अंदर पूरी जो है वो बैटरी है। इसमें दो पॉइंट्स लेंगे, एक पॉइंट है ए और दूसरा पॉइंट है बी। इस बैटरी का ईएमएफ लेंगे ई और इंटरनल रेजिस्टेंस आर। तो जैसा कि हमने अभी एक पॉइंट पढ़ा था इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में कि जब बैटरी चार्ज हो रहा हो तो करंट बैटरी के निगेटिव एंड से निकलता है और पॉजिटिव प्लेट में इंटर करता है। यहाँ पर ये पॉजिटिव प्लेट होगा, ये निगेटिव प्लेट होगा। तो अब हमें पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करना हो तो पॉइंट ए से शुरू करेंगे। तो पॉइंट ए का जो पोटेंशियल है, यहाँ का और यहाँ का पोटेंशियल इक्वल होगा, क्योंकि कंडक्टिंग वायर से जुड़े हुए हैं, ठीक। लेकिन जैसे ही पॉजिटिव से निगेटिव प्लेट की तरफ जाएंगे तो पोटेंशियल कम हो जाएगा, है ना। कितना से कम होगा? ई से, क्योंकि बैटरी का ये हमेशा हायर पोटेंशियल होता है, ये हमेशा लोअर पोटेंशियल होता है निगेटिव प्लेट वाला। करंट के डायरेक्शन से कोई लेना देना नहीं होता है, ठीक। तो हमने अभी निगेटिव प्लेट का पोटेंशियल कैलकुलेट कर लिया, तो अब यहाँ से यहाँ तक पोटेंशियल चेंज नहीं होगा, ठीक है। लेकिन अब जो करंट है वो राइटवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, तो रेजिस्टर, रेजिस्टर के क्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है या कहें जो पोलरिटी होती है वो करंट के डायरेक्शन पर डिपेंड करता है। तो करंट इस बार लेफ्ट से राइट में जा रहा है, तो रेजिस्टर के लिए ये हायर पोटेंशियल होगा लेफ्ट में और लोअर पोटेंशियल होगा राइट में, ठीक। तो यहाँ का जो भी पोटेंशियल है उससे यहाँ का कम हो जाएगा। कितना कम हो जाएगा? कम हो जाएगा तो इसमें से माइनस करेंगे और कम होगा ओम्स लॉ से आई इंटू आर, ठीक है। अब यहाँ का पोटेंशियल आ गया। अब यहाँ से और बी के बीच में कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं है, यानी जो पोटेंशियल यहाँ का होगा वही बी का होगा। तो पॉइंट बी का पोटेंशियल हमने कैलकुलेट कर लिया, ठीक। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि V A minus V B is equal to E plus I R आएगा, यानी इस बार देखेंगे जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो ई एम एफ से बड़ा हो गया। तो ये कह सकते हैं कि potential difference across battery is higher than, higher than EMF E when it is charging. जब इसको, जब ये चार्ज हो रहा होगा तो पोटेंशियल डिफरेंस इसके ईएमएफ से बड़ा हो जाएगा, ठीक। ये पोटेंशियल डिफरेंस हमने कैलकुलेट कर लिया। एक और टर्म आता है बैटरी के केस में जिसको कहा जाता है शॉर्ट सर्किटिंग।
Short circuiting of a battery. तो बैटरी को शॉर्ट सर्किट करने का मतलब हुआ कि उसके दोनों प्लेट को एक कंडक्टिंग वायर जिसका रेजिस्टेंस ज़ीरो हो उसे कनेक्ट कर देते हैं, है ना। ये होता है connecting the plates of a battery by a zero resistance wire, zero resistance conducting wire. ठीक है, तो इसको एक सर्किट से समझते हैं। हम लोग यहाँ पर एक बैटरी बनाते हैं जिसका पॉजिटिव प्लेट है, नेगेटिव प्लेट है और ये इंटरनल रेजिस्टेंस है। ठीक, तो बैटरी को समझने के लिए हम लोग एक बॉक्स बनाएँगे। ये पूरा जो है अपना बैटरी है जिसमें ये है पॉइंट ए और ये है पॉइंट बी। ठीक, अब इसको कहा गया कि इस बैटरी को हमने एक ज़ीरो रेजिस्टेंस वायर से जोड़ दिया। ठीक है, ये वायर है, ये कहा जाएगा zero resistance, zero resistance conducting wire. ठीक, तो यहाँ पर हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं या करंट कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। अकेला बैटरी है तो ये डिस्चार्ज होगा, है ना। इस बैटरी का ईएमएफ मान लेते हैं कि ई है, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस आर है और इससे करंट जो फ्लो कर रहा है वो है आई। ठीक, तो हम ऐसा कर सकते हैं कि जो पॉइंट ए है, है ना, point A V A minus V B, चूँकि ये जो बैटरी है डिस्चार्ज हो रहा होगा, सिंगल बैटरी है तो डिस्चार्ज हो रहा होगा, और जब डिस्चार्ज होता है तो जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है बैटरी के क्रॉस, वो अभी हमने कैलकुलेट किया था, वो होता है ई माइनस आई आर। ठीक है, अब आप देखेंगे कि पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच में एक जीरो रेजिस्टेंस वायर जुड़ा हुआ है, है ना। इसका मतलब ये हुआ कि ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस होगा ज़ीरो, तो इसको हम रख देंगे ज़ीरो, और इसलिए E is equal to I R होगा, यानी जो करंट फ्लो करेगा वो हो जाएगा E बाई आर. ठीक है, अब ये जो करंट है इसको मैक्सिमम करंट कहा जा सकता है, it is Maximum current, maximum current through the battery, through the battery. वो इसलिए कि जब भी एक्सटर्नल रेजिस्टेंस होता, अगर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस होता तो करंट का वैल्यू आता ई, कुछ एक्सटर्नल रेजिस्टेंस होता, कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस होता, है ना। लेकिन यहाँ पर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस तो है नहीं, और इसलिए ये वाला पार्ट ज़ीरो हो गया, और इसको तो जो रहना है ये तो इंटरनल रेजिस्टेंस बैटरी का रहेगा ही, है ना। तो चूंकि डिनोमिनेटर इस केस में मिनिमम हो गया, आर का मिनिमम वैल्यू ज़ीरो हो सकता है, और इसलिए करंट कहेंगे कि मैक्सिमम है। ठीक, एक और कॉन्सेप्ट सीखते हैं, वो कॉन्सेप्ट ये होता है power dissipated by a battery. जो बैटरी है उससे कितना पावर डिसिपेशन हो सकता है अगर वो डिस्चार्ज हो रहा हो। तो इसके लिए हम लोग एक सर्किट बनाएंगे। सर्किट में एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है, एक बैटरी है और एक बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस है। बैटरी का E M F E, internal resistance R और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कैपिटल आर। ठीक, तो इसमें से जो बैटरी है वो है ये, इस बॉक्स के अंदर अपना बैटरी है। ठीक है, तो इसमें अगर हम लोग करंट की वैल्यू निकालेंगे, करंट इन द सर्किट, तो वो आ जाएगा। आप देखेंगे कि इस पूरे सर्किट में घूम सकते हैं। मान लेते हैं यहाँ पर करंट आई फ्लो कर रहा है, अकेला बैटरी है तो ये डिस्चार्ज होगा। ठीक, तो होगा क्या कि अगर हम लोग घूमें यहाँ से, मान लेते हैं यहाँ का पोटेंशियल है ज़ीरो, ठीक, तो ज़ीरो, अब यहाँ से इधर जाएंगे तो रेजिस्टेंस के क्रॉस जाने पर यहाँ से पोटेंशियल यहाँ जाने पर घट जाएगा, इसलिए माइनस करेंगे आई इंटू कैपिटल आर। तो यहाँ से हमने यहाँ से यहाँ तक पोटेंशियल सेम था, उसके आगे गए तो घट गया I R से। ठीक, फिर यहाँ से यहाँ तक, यहाँ तक पोटेंशियल सेम रहेगा, यहाँ का और यहाँ का सेम होगा क्योंकि जस्ट वायर है जीरो रेजिस्टेंस वाला। ठीक, फिर चूंकि करंट यहाँ पर ऐसे जा रहा है तो यहाँ से आगे जाने पर फिर से पोटेंशियल घटेगा क्योंकि हम लोग करंट के डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो फिर लिखेंगे minus I into small R.
अब यहाँ आ गए, यहाँ से यहाँ तक का पोटेंशियल सेम होगा, लेकिन जब यहाँ से यहाँ जाएँगे तो पोटेंशियल बढ़ जाएगा, क्योंकि बैटरी का ये लोअर पोटेंशियल वाला प्लेट है या हायर पोटेंशियल वाला प्लेट है। चूँकि यहाँ से यहाँ पोटेंशियल ज़्यादा होगा तो इसमें हम लोग ऐड करेंगे ई, और फिर ऐड करते ही हम लोग यहाँ पहुँच गए तो यहाँ का पोटेंशियल और यहाँ का पोटेंशियल इक्वल है, तो ये हो जाएगा ज़ीरो, है ना। तो यहाँ से आई का वैल्यू आप देखेंगे कि ये आया E by R plus R. तो पहले तो इतना करंट आ गया, है ना, ये करंट का इक्वेशन हो गया। तो हमें पता करना है कि जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है इसमें कितना पावर डिसिपेट हो रहा होगा, है ना। Power dissipated at external resistance R, तो वो जो पावर होगा उसको हम लोग लिखेंगे आई स्क्वायर इंटू आर, ठीक है। या इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि वहाँ का जो पोटेंशियल डिफरेंस है, जो पावर होता है potential difference into I, potential difference वहाँ पर आता है आई आर इंटू आई, तो ये अल्टीमेटली हो गया आई स्क्वायर आर, ठीक है। तो इसको यहाँ पर आई का वैल्यू यहाँ से रखेंगे तो ये हो जाएगा E square by R plus R का होल स्क्वायर इंटू आर, ठीक। अब इस पावर को, ये जो पावर आप देखेंगे कि ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंस का जो है वो फंक्शन हो गया, P जो है ये आया function of external resistance R, ठीक। अगर इसको मैक्सिमम करना हो, for maximum power we need to differentiate dp by dr and it should be equal to 0, ठीक है। तो इसको आप डिफरेंशिएट करेंगे और डिफरेंशिएट करके देखेंगे तो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस का वैल्यू आएगा इंटरनल रेजिस्टेंस के इक्वल। तो यहाँ से कंक्लूजन ये निकलता है, so power dissipated at R will be maximum when external resistance is equal to internal resistance, ठीक है, ये होगा। और मैक्सिमम पावर डिसिपेशन जो होगा, इसमें ये जो पावर का फॉर्मूला आया है, इसमें इस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के जगह पर भी स्मॉल आर रख देंगे, है ना। तो कह सकते हैं कि so P maximum is equal to E square by R plus R into R, E square by R plus R, यहाँ पर होल स्क्वायर है, होल स्क्वायर इंटू आर, इसका मतलब ये हो गया E square by four R, ठीक है। और इसको हम लोग E square by four internal resistance भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैक्सिमम पावर डिसिपेशन जो हो सकता है एक्सटर्नल रेजिस्टेंस से, वो इतना होगा, है ना। अगर इसका ग्राफ बनाएं तो ऊपर रखेंगे पावर, पावर पी, और इधर रखेंगे एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर, ठीक है। तो ये जो है ये ग्राफ कुछ ऐसा आता है, है ना, जिसमें maximum power dissipation E square by four R आता है जब R is equal to R हो, ठीक। तो ये होता है कि मैक्सिमम पावर डिसिपेशन कब होगा, ठीक। एक और टर्म हम लोग लिखते हैं जिसको कहा जाता है efficiency of, efficiency of a battery, ठीक है। तो इसकी इफिशियंसी को डिफाइन किया जाता है efficiency is equal to output power divided by input power, ठीक है। तो आप देखेंगे कि यहाँ जो सर्किट है, ये सर्किट हम लोग फिर से बनाते हैं। एक बैटरी है, एक इंटरनल रेजिस्टेंस है, ठीक। तो इनको अगर इस तरह से दिखाया जाए कि बैटरी का ईएमएफ है E, internal resistance R, external resistance capital R. तो अभी हमने करंट का वैल्यू निकाला था, वो आया था E divided by R plus R, ठीक है। तो आउटपुट पावर जो है, आउटपुट कहाँ पर होगा? आउटपुट होगा यहाँ पर, ठीक है। तो आउटपुट पावर को हम लोग लिख सकते हैं आई इंटू कैपिटल आर, यहाँ पर आउटपुट होगा। और जो इनपुट है, इनपुट आप देखेंगे कि यहाँ जो एनर्जी खर्च हो रही है वो भी इनपुट में ही काउंट होगा, यहाँ जो खर्च हो रही है वो भी इनपुट में काउंट होगा। तो बैटरी अपनी कितनी एनर्जी खर्च कर रहा है, आर प्लस आर, है ना, I into R plus R. तो टोटल एनर्जी इतनी खर्च हो रही है, यानी इतनी एनर्जी बैटरी ने दिया होगा। और जब हमें कितना मिल रहा है, हम लोग जैसे एक्सटर्नल रेजिस्टेंस का मतलब हुआ हम लोग कोई बल्ब जला रहे हैं या ट्यूबलाइट या फैन चला रहे हैं, तो हमारे लिए आउटपुट जो है वो सिर्फ ये वाला है। ये हमारे लिए यहाँ का जो आउट जो एनर्जी लॉस है वो हमारे यूज़ का नहीं है। तो हमारे लिए आउटपुट जो है वो सिर्फ एक्सटर्नल रेजिस्टेंस वाला है, ये आउटपुट है और ये टोटल एनर्जी स्पेंड हो गया। तो इसको लिखेंगे R divided by R plus R, यानी जो इफिशियंसी होगी ये होगी R divided by R plus R. इस तरह से बैटरी की इफिशियंसी हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं।